जैसा कि आप सबने नोटिस किया ही होगा, चार से पाँच साल में एक ऐसी फिल्म आती है जो बॉक्स ऑफिस पर छा जाती है। आप समझ ही गए होंगे 2023 पूरा शाहरुख खान के नाम रहा है। लेकिन अब एक ऐसी फिल्म आ रही है जो पठान को बीट कर सकती है। Bholaa, जो कि Ajay Devgan की रीमेक मूवी होने वाली है। टीजर आने से पहले लोग इसे कंप्लीट इग्नोर मार रहे थे। एक तो रीमिक्स, दूसरा ओरिजिनल फिल्म का यूट्यूब पर हिंदी डब में अवेलेबल होना, और ये फिल्म नहीं चलेगी, यही सब बोला था सबने। लेकिन जैसे ही मूवी का टीजर आया, लोग तो देखकर ही पागल हो गए और लोगों ने रातों रात ही यू टर्न मार लिया। Bholaa फिल्म में भगवान शिव की कहानी दिखाई गई है। मैस फिल्म बनाने के लिए लोग हॉलीवुड की कॉपी करते हैं और ऐसे सीन ही पब्लिक को अट्रैक्ट करते हैं। इसी वजह से Bholaa अपना खुद का देसी एक्शन पब्लिक के सामने रखेंगे। हाथ पांव से जंग लड़ी जाएगी और मूवी में त्रिशूल सबसे पावरफुल हथियार होगा। Ajay Devgan as a actor आपको पसंद हो या ना हो, लेकिन एज अ डायरेक्टर हमेशा इंडिया को ऐसी फिल्म देते हैं जो सोच से थोड़ा हट कर चलती है। एग्जाम्पल के तौर पे रनवे 34 ऑडियंस जहाज़ के अंदर पहुंच गई और शिवा में हम पहाड़ की ज़िंदगी गुजार रहे थे। अब आप लोग ये सोचें डायरेक्टर Bholaa के साथ क्या करेंगे। जिस मूवी का सब्जेक्ट ही महादेव है, जाहिर सी बात है मूवी में थ्रिल और मिस्ट्री भरी ही होगी। फैंस, हीरो और विलन्स की लड़ाई पुरानी हो चुकी है। हर फिल्म में कहानी रिपीट होती है, लेकिन Bholaa का कॉन्सेप्ट ही शैतान वर्सेस भगवान है और Ajay Devgan मूवी में भगवान नहीं बल्कि शैतान है, यानी कि विलन वर्सेस विलन। और इंटरेस्टिंग बात तो ये है, एक छोटा सा कैमियो भी है अभिषेक बच्चन का, जिसको अभी तक सीक्रेट रखा जा रहा है। एक बात यह है कि Ajay Devgan का फैन फॉलोइंग बहुत एक्टिव है और दूसरा दृश्यान टू रीमेक होकर भी 200 से 250 करोड़ कमा सकती है। लेकिन Bholaa हिंदी अडॉप्शन मूवी है, 100% कॉपी नहीं है और मूवी में नया सस्पेंस, थ्रिल, एक्शंस डाले गए हैं। अब इसकी रिलीज डेट की बात करें तो ये मूवी हमें 30 मार्च को इंडिया सिनेमा में देखने को मिलेगी।